तो आज का हम लोग का जो टॉपिक है वो है कि यह मेरा एकनम फ्रेशली फॉर्माटेड यह आप देख सकते हो यह मुझे यह सब बोल रहे हैं फॉर्माटेड की 20 प्रो तो इसका बूट लोडर वैसे अनलॉक्ट है और बूट लोडर अनलॉक करने के बाद अब अगर हम लोग जाकिया कुछ भी फ्लैश करना पड़ रहेगा तो हम लोग कैसे कर सकते हैं कस्टम रिकॉवरी से तो कस्टम रिकॉवरी इंस्टॉल कैसे करते हैं हम लोग को तो स्टॉक रिकॉवरी मिलते हैं स्टॉक रिकॉवरी में से कुछ होत नहीं सकता नहीं है कुछ होता ही नहीं है उसमें बस वाइब डेटा कुछ छोटे मोटे आप्शन्स रहते हैं तो कस्टम रिकावरी जिससे टी डवलो और पी ओरेंज फॉक्स हैं हम लोग क्या से लोड करेंगे तो उसका स्टेप पाइस्टेप प्रसीडियोर चलिए देख लेते हैं वैं सो वैस चलिए शुरू करते हैं आज का ये चाहिए अज हम लोग अपने रेड्मी के 20 प्रो में कस्टम रिकावरी फ्लैश करेंगे जो कि है ओरेंज फॉक्स रिकावरी आज मैं इसके 20 प्रो में फ्लैश करूँ गा तो इसके लिए कुछ भी नहीं अपके पास अपना लै यह तो इस फोन में आपको जो करना है वो अभी मैं आपको दिखा उना यह यहाँ पर आपको सेटिंग्स में पहले जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद आपको अपने MIUI वर्जिंग में काफी बार क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पर दिखारें अगर आप डिवलापर नहीं है तो इसके बाद अगर आप डिवलापर है तो आप अप अपने फोन को ले जाएंगे तो वो कैसे होता है वो है पावर बटन और वॉल्म डाउन बटन एक साथ आपको दबाना पड़ेगा ऐसे तो यह है हम लोग का फोन जो किए फास्ट बूट मोड में आ चुका है अब यह से साइड में रख देंगे अब आ जाएंगे अपने लैप्टाप पर तो यह यह लेप्टप है, यह मेरा लेप्टप है, इसमें हम गुछ file चाहिए यह होते हैं इस प्रजस्स पर इयंदो को है काफी सिंपल है नियाज है, मतलब yes हमocyows के लच्वार महाने करना है यहां पर system wide obviously yes तो installing adbn fastboot यह हो रहा है फिर इसके बाद आपको device driver obviously yes enter अब आपको यहां पर कुछ भी नहीं next finish बस automatic off हो जाएगा यह तो इसके बाद हम लोग को एक और एक file चाहिए उसका नाम है platform tools platform tools का भी link मैं दे दूंगा description में वहां से आप download कर दीजिएगा यह platform tools है platform tools में आपको क्या करना परेगा आपने जो वो ROM का zip file download किया है उसे platform tools में ही आपको रखना परेगा रखने के बाद platform tools folder में के shift दबा के कहीं भी एक right click करेंगे मैं फिर से कह रहा हूँ shift दबाने के बाद आपको right click करना है और यह रहा open powershell यहाँ पे आपको click करना है तो हम लोग का powershell open हो गया है अब आपको क्या करना है आपका यह phone जो कि आपने fast boot में किया था यह लेना है और USB से आपके computer के साथ connect कर देना है तो अब इससे side में रख देना है तो इसके बाद हम लोगों को छोटे मुटे कुछ code लिखने है first line क्या लिखना है fast boot devices एंटर तो यह रहा अब यह जो यहां पर दिख रहा है जो ID और fast boot इसका मतलब है हम लोगा phone connect हो चुका है यह ID अगर आपको नहीं दिखाया तो इसका मतलब समझ लिजी कि इसका मतलब आपका phone जो है properly connect नहीं हुआ है तो कुछ किसी step में आपने error है तो यह होने के बाद next आपको क्या लिखना है fast boot flash recovery यह लिखने के बाद आपको यह जो आपने recovery फाइल जो zip फाइल उसका जो image फाइल आपने इस फोल्डर में ब्लैटफॉर्म टोल्स के फोल्डर मे files यहां पे copy करना है तो आप क्या कर सकते हूं इस file को लेना है drag करके यहां पे कर देना है पस अब आपको क्या करना है enter अब हो गया हम लिख का kanu custom recovery flash हो गया अपने फोंने अब क्या करना है हम लोगों फिर से फोंन में आ जाना है pantalla shirt अब यहां पे आने के के बाद हमें पावर बटन और फॉल्यूम अब बटन को एक साथ दबाना है ताकि हम जो न्यू कस्टम रिकावरी है वो लॉंच कर सके तो कुछ सेकंड्स यह ओन हो गया हम लोगों का फोन कि यह ओन हो गया हम लोगों का ओर इंच फॉक्स रिकावरी यह फोन अभी हम लोगों का encrypted है आप देख सकते हो यह पूड़ी तरह से encrypted phone है हम लोगों का अब हमें क्या करना पड़ेगा इसको decrypt कर कैसे करे format करके अब हम लोगों को जाना पड़ेगा manage partitions में फिर data ओके यह रहा format data आपको देख रहा होगा format data में आपको click करना पड़ेगा यहाँ पर लिखना पड़ेगा yes ओके यह हो गया हम लोगों का data successfully format अब आपको जाना पड़ेगा फिर से कम laptop में आप जाईए यह जो जो phone का storage है यह आपको show कर रहा होगा internal storage 107 GB खाली है तो यहाँ पर आपको इस folder में जाना पड़ेगा अब आपना power share minimize करके रख सकते हो या फिर close कर सकते हो और यह जो अब हाँ यह है हम लोगों का phone का internal storage अब यहाँ पर हम लोगों को क्या-क्या रखना पड़ेगा यह जो हम लोगों ने अपने platform tools folder पे जो दो file हम लोगों ने रखा था एक है जो zip file जो custom recovery का zip file है यह यहाँ पर custom recovery का zip file और और एक है यह file इसको हम लोग कहते है disable encryption यह जो मेरा phone encrypt हो गया था इसको ताकि यह बार बार encrypt ना हो इसके लिए यह disable force encryption इसका एक zip file है यह भी आपको copy करना परेगा phone के memory में तो यह होने के बाद हम लोग का laptop का काम यहीं खतम होता है तो हम लोग इसे off कर देंगे और अपने फिर सबने phone में आ जाएंगे phone में आने के बाद यहाँ पे बस दो simple step हम लोग को करना परेगा एक तो है यह recovery image हम लोगो को यहाँ पे flash कर देना पड़ेगा recovery select करेंगे यहाँ पे हम लोग recovery select करने के बाद flash हो गया successful और इसके बाद हम लोगों को जाना पड़ेगा यह इस zip में इसको भी हम लोगों को flash करते करना पड़ेगा यह सब कुछ का link मैं description में आप सभी को दे दूँगा इसके बाद हम लोगों क्या करना पड़ेगा reboot to system system start हो रहा है अब ऐसे यह था पुरा procedure अपने phone में custom recovery flash करने का hopefully आप सभी को काफी help मिला होगा मेरे इस video से काफी simple तरीके से ही मैंने कोशिश किया है आप सभी को समझाने का अगर आपको यह video पूरी तरह से helpful लगा हो तो please do like, share and subscribe it will be very much appreciated और मिलते हैं आप सभी को next video में thank you